Hello friends, so in this video we will see the next questions. So question number 9, <clears throat> it is asking about why the ozone hole is forming at the Antarctic region and what are the reasons. So चार ऑप्शंस दिए हैं। तो इस क्वेश्चन में क्या ट्रिक है, जब दो स्टेट दो statements exactly opposite to each other होते हैं ना, तो उनमें से एक आंसर होता है। ये भी UPSC की एक ट्रिक है। जैसे देख लो आपको, statement B and statement C are exactly opposite. Presence of prominent polar front and absence of polar front means they are exactly opposite. तो इन दोनों में से ही एक आंसर है, ये तो हमें पता ही होना चाहिए। ऐसे अगले अगले सालों में बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे तब पता चलेगा। तो ये exactly opposite to each other statements है, तो इन दोनों में से एक आंसर है, बाकी दो तो नहीं है। तो बी एंड सी में से आंसर है। अब कोई चीज़ अब किसी चीज़ के एब्सेंस से नहीं होती, जनरली किसी चीज़ की प्रेजेंस है, presence of prominent polar front, उसी की वजह से तो ओजोन होल फॉर्म होता है। मतलब कि एब्सेंस और प्रेजेंस में प्रेजेंस वाला जो स्टेटमेंट होता है उसको थोड़ा अच्छे से पढ़ लो, वही आंसर होगा। क्योंकि एब्सेंस किसी चीज़ का होना, ओजोन होल होल फॉर्म हो रहा है तो एब्सेंस की वजह से तो नहीं होगा, प्रेजेंस की वजह से ही होगा। तो उस हिसाब से बी स्टेटमेंट आंसर होता है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आगे भी आएंगे। तो question number ten, current account deficit को रिड्यूस करने के लिए गवर्नमेंट क्या क्या करेगा, ऐसा क्वेश्चन है क्वेश्चन है। तो यह ये तो इसमें तो ज़्यादा लॉजिक कुछ नहीं है, ये तो आपको मतलब इकोनॉमी के कंसेप्ट अच्छे से पता हो तभी आप सॉल्व कर पाएंगे। फिर भी इस क्वेश्चन में से, जैसे इस क्वेश्चन में से क्या लेना है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या है, foreign institutional F I I, F D I, तो इन इनको पकड़ के अगले सालों में क्वेश्चंस आए, तो ऐसे क्वेश्चन में से वो वो सीख लेने हैं। और बाकी तो कुछ लॉजिक इसमें तो दिख नहीं रहा है, फिर भी अगर कोई है तो मैं बाद में बताऊंगा। Question number eleven is asking about कि कॉन्स्टिट्यूशन सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट जो था 1992 में, जो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट था जो पंचायत राज इंस्टीट्यूशंस के लिए पारित किया था, तो it provides for which of the following. तो प्रोवाइड्स फॉर को मैंने अंडरलाइन किया है। तो और इसका आंसर है one two and three, means all the statements are correct. तो एक ट्रिक है कि किसी एक्ट किसी एक्ट के प्रोविजंस हो या किसी एक्ट का ये हो और कोई एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स अगर नहीं है तो ये all statements are always correct. मतलब कि किसी के फीचर्स या किसी किसी एक्ट या किसी आ, मतलब अमेंडमेंट या कोई है तो उसके अगर कोई फीचर्स या कोई मतलब है तो all the statements are always correct, ये भी एक ट्रिक है। जैसे कि यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी का constitution, state election commission, state finance commission, वैसे तो ये हमने एनसीईआरटी में अच्छे से पढ़ा है तो ये क्वेश्चन आराम से कवर हो ही जाएगा। फिर भी अगर आपको पता ही नहीं है और प्रोवाइड्स फॉर, ऐसे अगर किसी क्वेश्चन में आता है प्रोवाइड्स फॉर, समझ लो मैंने उसको अच्छे से अंडरलाइन किया है, तो उस, उसको, उसमें सारे स्टेटमेंट्स जनरली करेक्ट होंगे अगर कोई एक्सट्रीम स्टेटमेंट नीचे नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि बहुत बड़ा क्वेश्चन है तो आप अच्छे से पढ़ लेना। दो two important rivers, one with its source in Jharkhand and different and known by different name in Odisha. मतलब झारखंड में uh, शुरू होती है नदी और ओडिशा में उसका डिफरेंट नेम है, and another which is source in Odisha. तो इतना तो डीप में हम कभी नहीं पढ़ते हैं कि कौन सी नदी कहाँ पे सो, सोर्स है, उसका नाम अगले राज्य में चेंज है, ये है वो है। तो आगे मैंने अंडरलाइन किस चीज़ को किया है, देखो, merge at a place only a short distance from the coast of Bay of Bengal. मतलब कि जो भी ऑप्शंस में, चार ऑप्शंस में जो भी चीज़ है वो आ, मतलब शॉर्ट डिस्टेंस पे है, जैसे कि आ, मतलब समुंदर के किनारे है, इतना तो हमें इस स्टेटमेंट को पढ़ के पता चलता है। अब चार और, और आगे दिया है important site of wild life biodiversity and protected area, ये भी दिया है उन्होंने कि बायोडाइवर्सिटी का प्रोटेक्टेड एरिया है। तो अगर आपने अच्छे से एनसीईआरटी या एनसीईआरटी से पढ़े हैं तो एनसीईआरटी में एक मैप है कि, कि कौन से भी एनसीईआरटी आई थिंक सिक्स या सेवन्थ की इन्वायरमेंट की एनसीईआरटी है, तो उसमें भितरकनिका अच्छे से समुंदर के किनारे है और वही आंसर है। तो आपको बाकी सिमलीपाल जैसे है, सिमलीपाल थोड़ा सा अंदर है, मतलब उड़ीसा में है, थोड़ा सा अंदर है, भितरकनिका डायरेक्टली समुंदर के किनारे है और वो ये भी है प्रोटेक्टेड। तो इन चारों में से दो प्रोटेक्टेड एरियाज है, भितरकनिका एंड सिमलीपाल, और बाकी दो तो प्रोटेक्टेड नहीं है। उतना तो हमें क्वेश्चन पढ़ के ही पता चलता है और मैप देख के पता चलेगा एनसीईआरटी में जो मैप है। और समुंदर के किनारे कौन सा है इन दोनों में से, सिमलीपाल और भितरकनिका, ये एनसीईआरटी का एक मैप देख के आपको पता चलेगा। मतलब कि एनसीईआरटी के मैप का भी मैप या एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है, उससे ये क्वेश्चन बनता है। इसमें अदरवाइज दूसरा लॉजिक कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा अच्छे से अपने एनसीईआरटी चीज़ें पढ़ी है तो आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है question number thirteen, rapid increase in the rate of inflation is sometimes attributed to base effect. What is the base effect? तो बेस इफेक्ट क्या है ये उन्होंने पूछा है। अभी इसमें भी देखो, इस इसमें भी क्वेश्चन स्टेटमेंट ए में It is impact of drastic deficiency, drastic word आया है। ड्रास्टिक मतलब कि ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। मैंने बोला था ड्रास्टिक या एक्सट्रीम, ऐसे जो वर्ड आते हैं ना तो वो रॉन्ग स्टेटमेंट होता है। सेकंड स्टेटमेंट क्या है, उसमें rapid economic growth, rapid word आया है, तो ये भी स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। तो देख सकते हो सेम क्वेश्चन पेपर में लॉजिक्स अप्लाई हो रहे हैं और बाकी नए नए क्वेश्चन पेपर्स में तो ज़रूर होंगे। आ, और डी ऑप्शन में तो दिया है कि ए बी सी में से कोई भी करेक्ट नहीं है। नन ऑप्शन जब होता है ना, none none option is generally नहीं होता है। अगर आपको अच्छे से मतलब पता नहीं है तभी आप मतलब नन ऑप्शन जनरली कभी भी टिक नहीं करना है। अगर आपको हंड्रेड परसेंट श्योर है तभी नन ऑप्शन को आ, करना है। None option generally answer generally नहीं होता है। तो बचा कौन सा एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी, और उसका वो क्या है, it is impact of price level of the previous year on the calculation of inflation rate. अभी देखो आ, मतलब इन्फ्लेशन वर्ड क्वेश्चन में भी है और इस स्टेटमेंट में भी इन्फ्लेशन वर्ड है, मतलब इस हिसाब से भी देख, ऊपर वाले दो स्टेटमेंट्स में इन्फ्लेशन वर्ड नहीं आया था, इन्फ्लेशन, लेकिन इस स्टेटमेंट में इन्फ्लेशन वर्ड आया है। तो क्वेश्चन में जो वर्ड था वो इस स्टेटमेंट में है, और अलग से वो ड्रास्टिक और रैपिड वर्ड था ए और बी स्टेटमेंट में, उसकी वजह से उनको हमने एलिमिनेट किया। तो इस हिसाब से लॉजिक लगा लगा के हम हमको एक ना एक स्टेटमेंट पे जाना पड़ता है। Next question, India is regarded as a country with democratic dividend, democratic dividend, demographic dividend क्या है? तो तीन स्टेटमेंट में कुछ एजेस दिए हैं और एक स्टेटमेंट में तो एज का कुछ नहीं है। अभी डेमोग्राफिक डिविडेंड पहले स्टेटमेंट में क्या है, it is below fifteen years, तो एग्जैक्ट एग्जैक्ट फिगर दिया है फिफ्टीन ईयर्स, फिफ्टीन, और सी स्टेटमेंट में दिया है अबव सिक्सटी फाइव ईयर्स। तो ये तो, लेकिन बी स्टेटमेंट देख लो, बी स्टेटमेंट में रेंज दिया है उन्होंने, क्या रेंज दिया है, it's high population in the age group of fifteen to sixty four years. तो याद रखना जब भी रेंज दिया होता है ना वो स्टेटमेंट हंड्रेड परसेंट करेक्ट होता है, और एग्जैक्ट फिगर जब दिया होता है जैसे कि बिलो फिफ्टीन अबो सिक्सटी फाइव, रेंज नहीं है, लेकिन फिफ्टीन टू सिक्सटी फोर एक रेंज है, बड़, बहुत बड़ी रेंज है, मतलब कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फिफ्टी ईयर्स का रेंज है, तो वो स्टेटमेंट करेक्ट हो जाता है। तो ऐसे लॉजिक लगाना है। बाद में फिफ्टींथ क्वेश्चन है regarding carbon credits, which one of the following sometimes is not correct. अभी कार्बन क्रेडिट्स के बारे में यहाँ पूछा है, ये इन्वायरमेंट का क्वेश्चन है, फिर भी <clears throat> इसमें नॉट करेक्ट पूछा है। अब एक ट्रिक और बताने जा रहा हूँ मैं, नॉट करेक्ट पूछा है मतलब कि कौन सा फॉल्स है। जब भी स्टेटमेंट डी पढ़ो आप, carbon credits are traded at the price fixed from time to time by the United Nations Environment Programme. तो ये एक बहुत सटीक ट्रिक है, जब भी किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का नाम UPSC देते हैं ना तो वो रॉन्ग स्टेटमेंट होता है। तो यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम ऐसा एक यूना मतलब एक ग्लोबल इंस्टीट्यूशन का नाम दिया है, उसका कुछ वर्क है, ये है वो है।
तो नॉट करेक्ट पूछा है और मैंने क्या बोला कि जब भी इंस्टीट्यूशन का नाम देती है UPSC तो कुछ अलग देती है, जो है वो नहीं दे, ना दे के कुछ अलग देती है, तो उस हिसाब से ये स्टेटमेंट रॉन्ग होता है और यही अब हमें नॉट करेक्ट पूछा है तो यही आंसर भी है। और बाद में बाकी के स्टेटमेंट आप पढ़ लो, उसमें कुछ एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स वगैरह नहीं है, तो उस हिसाब से वो करेक्ट हो जाते हैं। वो इतना डिटेल में मैं तो नहीं, नहीं कवर करूँगा क्योंकि बाकी के स्टेटमेंट इजी है, आप पढ़ के समझ सकते हो। लेकिन डी स्टेटमेंट जो है उसमें यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम ऐसा इंस्टीट्यूशन का नाम आया है। ऐसे आप आगे वाले क्वेश्चन पेपर्स में भी देखोगे, मैं एक्सप्लेन करूँगा, तब भी मैं आपको दिखा दूँगा कि कैसे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन का नाम आया रे आया कि वो स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाता है। तो ऐसे ट्रिक लगा के अच्छे से, बहुत अच्छे मार्जिन से आपका प्रीलिम डेफिनेटली निकलेगा। सिक्सटीन क्वेश्चन बोल रहा, पूछ रहा है वैल्यू एडेड टैक्स के बारे में फीचर क्या नहीं है, not a feature of value added tax. यहाँ पे भी नॉट नॉट पूछा है, मतलब कि जो है वो नहीं, जो नहीं है वो पूछा है। तो अभी देखो वैल्यू एडेड टैक्स ये जो वर्ड है, तो स्टेटमेंट बी में देखो value add, it is a tax levied on value addition at each stage, value addition, value added tax, value addition. तो क्वेश्चन में से पकड़ के बी स्टेटमेंट बनाया है और एट ईच स्टेज, मैंने ईच स्टेज को अंडरलाइन किया है। तो ईच स्टेज मतलब ये स्टेटमेंट देखो, it is a multi point destination based, मतलब कि एक स्टेटमेंट को पकड़ के पहला स्टेटमेंट बनाया कि each stage and multi stage, multiple point destination based tax. And अभी सी स्टेटमेंट क्या है, it is a tax on final consumption. जैसे कि डेस्टिनेशन बेस्ड, ये स्टेटमेंट में डेस्टिनेशन बेस्ड वर्ड है ना, उसको पकड़ के उन्होंने बनाया है final tax on the final consumption. तो ऐसे एक स्टेटमेंट को पकड़ के दूसरा स्टेटमेंट, दूसरे को पकड़ के तीसरा स्टेटमेंट, तो ये तीनों करेक्ट हो गए। लेकिन लास्ट वाला स्टेटमेंट देख लो आप क्या है, it is basically subject of the central government and state governments are only, only लिखा है उधर, तो ओनली आया इसलिए ये स्टेटमेंट रॉन्ग है और हमें नॉट करेक्ट विचारा है, नॉट करेक्ट पूछा है, मतलब कि डी इज द आंसर. थोड़ा सा मैं फास्ट फास्ट कर रहा हूँ, अगर आपको समझ में नहीं आए तो पूछ लेना। सेवनटीन क्वेश्चन है, a close economy is a economy in which, तो क्लोज इकोनॉमी क्या है, तो उसका तो स्ट्रेट फॉरवर्ड डेफिनेशन है, इसमें तो कुछ लॉजिक नहीं है। फिर भी देखो ए स्टेटमेंट में मैंने फुल्ली वर्ड, फुल्ली जो वर्ड है उसको डार्क रेड अंडरलाइन किया है, तो समझ लेना जब भी ऐसा फुल्ली या ओनली ऐसे वर्ड होते हैं ना जो ऑब्जेक्टिव और एडजेक्टिव है, fully controlled, fully F U double L Y, तो ऐसे वर्ड रॉन्ग रॉन्ग स्टेटमेंट्स में जनरली देते हैं। The money supply is controlled उतना भी दे सकते थे, लेकिन फुल्ली कंट्रोल्ड ऐसे फुल्ली एडिशनल वर्ड डाला है।
तो एंड सी स्टेटमेंट में only export take place, only word आया है, तो ओनली वर्ड की वजह से वो स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। तो बचा बी एंड डी। तो इसमें इसमें से एक में है deficit financing take place and neither export nor import takes place. तो थोड़ा बहुत आपको पढ़ा होना चाहिए, तो neither export nor import takes place, तो ये समझ में आता है ना कि एक्सपोर्ट भी नहीं होता है, इम्पोर्ट भी नहीं होता है, उसका मतलब है क्लोज इकोनॉमी। तो स्टेटमेंट में क्वेश्चन में जो पूछा है ना उसको भी अच्छे से समझ के स्टेटमेंट्स का लॉजिक लगाया ना तो भी आप आंसर तक पहुँच सकते हो। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, बेसिक साइंस का क्वेश्चन है कि ट्री के बेस के नीचे अगर थोड़ा सा कट कट किया, remove the circular fashion all around the near the base, मतलब कि उसका जो बार्क होता है, bark of the tree is removed in the circular fashion all around near it base, so ये gradually dry up and dies, मतलब कि सूख जाता है और मर जाता है पेड़। तो उसका रीज़न क्या है? तो उसका उसका तो लॉजिक लॉजिक कुछ नहीं है, डायरेक्टली आपने अगर पढ़ा है अच्छे से, थोड़ा सा बेसिक आपको पता है तो ही इस क्वेश्चन का आंसर आप बता सकते हो। तो कुछ कुछ क्वेश्चंस में ऐसे लॉजिक नहीं होते, तो इस इस <clears throat> इस क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने टेन क्वेश्चंस कवर करने का प्रयास किया है, थोड़ा बहुत फास्ट हुआ है तो, और कुछ और लॉजिक आप, आपको अगर लग रहा है कि हाँ इतने और और कुछ लॉजिक्स चाहिए या कुछ फास्ट हो रहा है तो प्लीज़ बता देना। Thank you so much.